जब मैं शॉप पे बैठता हूँ ना, एक सवाल बहुत बार मेरे पास आता है, मेरा ना Hair Color टिकता ही नहीं है, बहुत जल्दी मेरा Hair Color निकल जाता है। आज लगाओ Hair Color, एक हफ्ते बाद दिखता ही नहीं कि Hair Color लगा है या नहीं लगा। और एक लेटेस्ट वाला बताता हूँ, मेरे तो वाइट बाल मेरी सास से भी ज़्यादा है।
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
तो लोग बहुत ज़्यादा परेशान है इस कंसर्न से। Hair Color लगाना तो मजबूरी है ही, और उसके बाद वो Hair Color टिकता भी नहीं है। अब आपको एक चीज़ बहुत अच्छे से समझनी पड़ेगी, जो Hair Color आप लगा रहे हो ना वो भगवान की देन नहीं है, वो लॉरियल की देन है या जो भी ब्रांड आप यूज़ कर रहे हो। अब वो परमानेंट तो हो नहीं सकता। अब एक परमानेंट कार्ट्रिज हमारे बालों को सिर्फ भगवान ही दे सकता है। अब जब वो खो गई है तो रेगुलर मेंटेनेंस तो करानी ही पड़ेगी। तो welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। एक बार को इमेजिन करो, आप फ्रेश फ्रेश Hair Color लगा कर आकर आए हो और आपके फेस पे नेक्स्ट लेवल वाला ग्लो आ रहा है, पर उसके आगे क्या क्या, तीन दिन बाद वो ग्लो तो कहीं खो सा जाएगा, वो शाइन कहीं खो सी जाएगी। जैसे आपका कलर फेड होना स्टार्ट होगा ना, साथ साथ आपके बाल भी डल लगेंगे और फेस भी डल लगना स्टार्ट हो जाएगा। एक Hair Color लगाना ना शुरू में तो बंदा शौक से करवाता है, पर फिर बन जाती है मजबूरी। आपको हर कुछ टाइम में जाके दोबारा से टचअप करवाना पड़ता है और वो बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग हो जाता है। अब वही बात है ना, कोई भी चीज़ अगर हमारे को रूटीन में करानी पड़े तो वो बहुत ज़्यादा परेशान करती है। और उसके बाद एक दिक्कत और आती है, आज आप Hair Color करा कर आए हो, कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन है या कहीं जाना है और पॉप एक वाइट बाल निकल कर आ जाता है। उसका भी सोल्यूशन मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा, पर पहले मैं डिस्कस करता हूं आज का टॉपिक हमारा क्या है। आज हम बात करने वाले कि कैसे आप अपने Hair Color को Long Lasting बना सकते हो। ये वाले टिप्स बहुत इजी टू फॉलो है और मेरे पास बहुत बार रिक्वेस्ट आ चुकी थी कि एक वीडियो ऐसी बताओ और हमें बताओ कि कलर लंबे समय तक टिकेगा कैसे। तो हमने सोचा इस रिक्वेस्ट को आज ही पूरा किया जाए और हम आपको बताएंगे ऐसे बेसिक टिप्स जो आप इजीली फॉलो कर सकते हो और उनको आप अडेप्ट करोगे ना, आपका Hair Color लगभग लंबे समय तक स्टे करेगा। लगभग एग्जैक्टली मैं बताऊं तो डबल टाइम स्टे करेगा। अगर आज आपका दस से पंद्रह दिन स्टे करता है ना तो पच्चीस दिन तक हो जाएगा। तो इन टिप्स को आज की आज ही अडेप्ट करो और अपने Hair Color को बनाओ Long Lasting. तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं how to make your hair color long lasting. Tip number one, don't head straight to shower. अब ये गलती मैंने बहुत बार देखा है लोग करते हैं सैलून में। जब भी मैं जाऊं, जैसे ही Hair Color लगाया उसके जस्ट बाद शैम्पू कर देते हैं। ये एक बहुत ही बड़ी मिस्टेक है। आपका जो Hair Color है ना वो लॉक होने में कम से कम चौबीस घंटे का टाइम लगता है। तो आपको मेक श्योर करना है आपने शैम्पू नहीं करना जस्ट Hair Color लगाते ही। उससे होगा कि आपका Hair Color बहुत जल्दी फेड हो जाएगा और वो बढ़िया वाली लुक नहीं आ पाएगी। अब अगर आपको करना है वॉश तो आप क्या कर सकते हो, आप प्रॉपरली पानी से बालों को वॉश करो और अपने फिंगर टिप से मसाज कर सकते हो अगर आपको बहुत इरिटेटिंग लगता है और शैम्पू के बगैर आदत नहीं है। और आप एक काम और कर सकते हो, आप Hair Color लगाने के बाद एक कंडीशनर लगा सकते हो अपने बालों पर पानी से वॉश करने के बाद। उससे होगा कि आपका Hair Color प्रॉपरली लॉक हो जाएगा और लंबे समय तक टिकेगा। Tip number two, skip the super hot shower. अब देखो, Hair Color सिर्फ और सिर्फ तभी टिकेगा अगर आप केयर करोगे। केयर नहीं करोगे ना तो Hair Color फेड होगा ही होगा, तीन दिन के अंदर हो जाएगा। इससे जल्दी मैं क्या बोलूं।
आपको मेक श्योर करना है आपने अपने बालों पे गर्म पानी नहीं डालना। जो हीट होती है ना वो आपके कलर को फेड करने का काम करती है। मुझे पता है बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग होता है एक टायर्ड डे के बाद गर्म पानी से नहाना, बट आपने मेक श्योर करना है अगर आपकी आदत है गर्म पानी से नहाने की तो बॉडी पे भी वैसे तो नहीं डालना चाहिए, बट फिर भी बॉडी पे आप डाल सकते हो, बट हेयर्स पे बिल्कुल भी नहीं डालना। मैं ये नहीं कहता ठंडे पानी से हेड वॉश करो, बट ल्यूक वार्म वाटर होना चाहिए। और मेक श्योर करो अगर आप ठंडे से कर सकते हो तो उससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं। आपका कलर भी लंबे समय तक रहेगा और आपके बाल भी बढ़िया रहेंगे। Tip number three, start switching your favourite products. अब सबके फेवरेट प्रोडक्ट्स होते हैं। जब आप Hair Color नहीं लगाते थे तब की बात और थी, कोई भी शैम्पू लिया मार्केट से और यूज कर लिया, बट अब जब आप Hair Color लगाते हो तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको वो शैम्पू लेना है जो आपका Hair Color जल्दी से फेड ना करे। बहुत से ऑप्शंस आते हैं मार्केट में जो कलर को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं, तो कोशिश करो वो वाले शैम्पू लो। बट अगर आपको वो शैम्पू नहीं पसंद आते तो आप क्या कर सकते हो, आप sulphate and paraben free shampoo लो, वो बहुत बढ़िया रहते हैं आपके बालों के लिए लॉन्ग रन में भी, और साथ साथ आपका कलर फेड करने का काम भी नहीं करते। आप एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप एक बेस्ट वाला सल्फेट फ्री शैम्पू लेने का प्लान कर रहे हो ना, तो एक बार जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लो, हमारे पास बहुत wide range of shampoos available है जिसमें बेस्ट सल्फेट फ्री शैम्पू आपको सजेस्ट भी कर देंगे और ऑल इंडिया डिलीवर भी कर देंगे। वीडियो के साथ आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बहुत जरूरी टिप देना चाहता हूं। जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था ना कि कहीं आपको जरूरी जाना होता है और एक वाइट बॉल पॉप आउट हो जाता है तो उसको कैसे कवर अप किया जाए, बहुत ही आसान है, बहुत ही बेसिक है। मार्केट में जाओ, एक मस्कारा खरीद लो, नहीं है तो आपके घर पे आपकी मॉम का या आपकी वाइफ का, आपकी बहन का आपको आराम से मिल जाएगा। बेसिक मस्कारा, कोई महंगा मस्कारा लेने की जरूरत नहीं है। उसके आगे जो ब्रश होता है ना, जो आपका व्हाइट बाल पॉप आउट हो रहा है उस पर प्रॉपर्ली एक बार कर्ल कर लो। जब आप कर्ल करोगे ना, आपका वो व्हाइट बाल प्रॉपर्ली कवर अप हो जाएगा और ब्लैक हो जाएगा। इससे होगा कि आप आराम से अपने फंक्शन में जा पाओगे और आपका वो जो व्हाइट बाल आपको परेशान कर रहा था वो बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। और साथ साथ इसका कोई नुकसान नहीं है। आप सोचो लड़कियां लैशेस पे यूज करती हैं और नेक्स्ट टाइम जब आप अपना शैम्पू करोगे वो आपका प्रॉपर्ली वॉश आउट भी हो जाएगा। Tip number four, space out your shampoo days. मुझे पता है बहुत लोगों की आदत होती है कि हमें डेली शैम्पू करना है, मेरे बालों में बहुत जल्दी ऑयल बिल्डअप हो जाता है और अब आगे वैसे ही गर्मियां आने वाली है। अब देखो Hair Color नहीं लगाते तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे तो तब भी नहीं करना चाहिए because बालों से नेचुरल ऑयल स्ट्रिप आउट हो जाता है और आपके बाल ड्राई और डैमेज लगना शुरू हो जाते हैं। बट जब कलर लगाते हो ना तब तो ये बिग नो नो है। आपको मेक श्योर करना है कि आप शैम्पू हफ्ते में दो बार से ज़्यादा बिल्कुल करो ही मत। और जैसे मैंने वीडियो में पहले भी बताया, कलर प्रोटेक्ट शैम्पू लो या sulphate and paraben free shampoo लो, और उसको भी हफ्ते में सिर्फ दो बार लगाना है। अब आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, ये एक परमानेंट कलर नहीं है, परमानेंट कलर सिर्फ भगवान ही देता है और ये कलर जितनी बार आप शैम्पू करोगे फेड होगा ही होगा। तो अपने शैम्पू के डेज को कम करो, ये वैसे ही कलर प्रोटेक्ट तो करेगा ही और साथ आपके बालों को भी हेल्दी रखेगा, नेचुरल ऑयल निकलने ही नहीं देगा और आपके बाल शाइनी और बाउंसी रहेंगे। Tip number five, Heat is the enemy. अब आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, जब आप सन में बाहर जाते हो आपकी स्किन डैमेज होती है, आपके लिप्स डैमेज होते हैं, साथ साथ आपके बाल भी डैमेज होते हैं। जो सन की हीट होती है ना, अगर आप रेगुलरली उस पर एक्सपोज रहोगे तो आपका कलर फेड करने का काम करेगा। तो आप मेक श्योर कर सकते हो, मार्केट में बहुत से ऐसे हेयर सिरम्स आते हैं जो आपको सन प्रोटेक्शन देने का काम करते हैं, तो उन सिरम्स को लगाओ, उससे आपके बाल फेड नहीं होंगे। और इसके अलावा अगर आप ड्रायर रेगुलरली यूज़ करते हो, स्ट्रेटनर रेगुलरली यूज़ करते हो या कर्लिंग रॉड यूज़ करते हो, उनमें बहुत ज़्यादा हीट होती है जो आपका कलर बहुत ही जल्दी फेड कर देती है और बालों को बहुत ज़्यादा डैमेज कर देती है। तो आपको करना क्या है, हीट प्रोटेक्शन स्प्रेज आती है मार्केट में जो कि बहुत आराम से आपको मिल जाएगी, उसको प्रॉपरली अपने बालों में स्प्रे करो और फिर ही अपना कोई भी हीटिंग प्रोडक्ट यूज़ करो। कोशिश करो अगर स्किप कर सकते हो ना तो उससे बढ़िया तो कुछ है ही नहीं, बट फिर भी अगर आपकी मजबूरी है तो heat protection spray is a must. Finally tip number six, think twice before jumping in the pool. अगर आप स्विमिंग करते हो या पूल में कहीं जा रहे हो तो आपका Hair Color उससे बहुत जल्दी फेड हो सकता है। उसका रीजन ये है, जो स्विमिंग पूल में वाटर होता है ना, उसके अंदर होता है क्लोरीन, जो हमारे बालों का कलर प्रॉपर्ली फेड करने का काम करता है। अब उसका सोल्यूशन भी आपको बता देता हूँ। मार्केट में आते हैं लीव इन सिरम्स, आप उनको लगाओ जाने से पहले पूल में और पूल से आने के बाद। लीव इन सिरम नहीं लेना कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं आपका घर पे बनवा देता हूँ लीव इन सिरम। आपको करना क्या है, जो आपका फेवरेट कंडीशनर है ना, उसको आप एक स्प्रे बॉटल में फिल करो और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लो, प्रॉपरली उनको शेक कर लो। अब आपने करना क्या है, इसको आपने प्रॉपरली अपने बालों पे स्प्रे करना है पूल में जाने से पहले और पूल में आने के बाद। ये बहुत हद तक आपका कलर को प्रोटेक्ट करने का काम करेगा और आपके बालों को भी प्रोटेक्ट करेगा। आपके बाल ड्राई नहीं होंगे जो क्लोरीन वाटर से हो जाते हैं और ना ही आपका कलर फेड होगा। ये थे कुछ कमाल के बेसिक टिप्स जो आप आराम से अपनी लाइफ में फॉलो कर सकते हो और अपने Hair Color को Long Lasting बना सकते हो। आपका कौन सा वाला फेवरेट था हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। आपका एक छोटा सा एफर्ट हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए रेगुलरली बढ़िया बढ़िया वीडियोस लेकर आते रहें। अगर आप एक बेस्ट वाला Hair Color लेने का प्लान कर रहे हैं ना, हमारे पास पूरी रेंज अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल दूंगा अपने स्टोर का, वहां जाके मैं डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हम ऑल इंडिया डिलीवरी करते हैं। आप चाहो तो ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो जो परेशान हो चुके हैं कि आज Hair Color लगाता हूं, चार दिन बाद Hair Color निकल जाता है। क्या पता ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva. Goodbye.